देश के प्रधानमंत्री मानिश्री नरिंद्र मोदी जी को बहुत बहुत धन्यवाद मैं देता हूँ कि उन्हों ने जिस प्रकार से चंद्रियांत्री जो चांद पर उतरा है उस अस्थान का नाम सिवसक्ति पॉइंट रखा है और इसकी घोशड़ा किया है लेकिन इसी के साथ मैं चाहता हूँ कि इसके पहले की कोई और विचारधारा के लोग इसके और देशों के लोग वहाँ पे जा करके वहाँ का पिर गजवा हिंद ना बना इसलिए चांद को हिंदू राष्ट के रूप में घोशित किया जाए संसत्य प्रस्ताव पास करके और वहाँ की राजधानी सीव सक्ति पॉइंट को बनाया जाए क्योंकि इसके पहले कि कोई दूसरा जा करके वहाँ पे जिहाद करें वहाँ पे जा करके वह वह इसलामिक और अनेक विचारधारा को कटरपंधियों को फैलाए आतंकवाद को फैलाए इसके पहले चांद को एक ह हिंदू सनातन राष्ट के रूप में गोशित किया जाए और उसकी राजधानी सीव सक्ति पॉइंट ही हो क्योंकि चांद भगवान सीव के मस्तक में बिराजमान होता है और इसी तरह से हिंदू सनातनियों का चंदा मामा से पुराना संबंद है अनेक प्रकार की चांद का हमा यहां सास्त्रों में जिक्र है इसलिए मैं चाहता हूं कि चांद की सुधता और पवित्रा बनी रहे और उसको जो है हिंदू सनातन राष्ट के रूप में घोशित किया जाए संसत्य प्रस्ताव पास करके सहिंक्तुराश्ट्रंग की तरब से चांद को एक हिंदू भूसित किया जाए बहुत बहुत धन्यवाद हरियों राम राम